हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Mahavitaran भर्ती upkendra sahayak vidyut sahayak की रिजल्ट के बारे में, उसकी ज्वाइनिंग के बारे में। जैसा कि दोस्तों कल मैंने आपको एक वीडियो अवेलेबल कराया था और उस पर कहा था कि रिज़ल्ट को लेकर एक काफ़ी बड़ी अपडेट आने वाली है जो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होगी, क्योंकि दोस्तों मैंने ये अपडेट आपको जो हमारी सूत्रों से हमें पता चल रहा था उसके अकॉर्डिंग मैंने आपको वो वीडियो दिया था। क्योंकि दोस्तों वो मैं कल वीडियो डाल नहीं पाया था क्योंकि किसी टेक्निकल इशू के कारण या कह लीजिए कुछ काम के वजह से जो है मैं वीडियो नहीं डाल पाया था। तो इसको लेकर काफ़ी कमेंट भी आया कि सर वीडियो आपने डाला नहीं, हमारे जो है टेलीग्राम चैनल पर जो है काफ़ी कमेंट आया कि वीडियो डाला नहीं। पर दोस्तों एक कैंडिडेट ने मुझे कमेंट किया और वहां पर उन्होंने कहा कि ये सर महावितरण भर्ती को लेकर जो है आप मजाक मत करें क्योंकि स्टूडेंट जो हैं काफ़ी गर्म हो चुके हैं, इसलिए वीडियो मत डालें। यहाँ पर दोस्तों मैं उन्हें बता देना चाहता हूँ कि दोस्तों महावितरण के स्टूडेंट कितने आक्रोश में हैं और कितने ज़्यादा रिजल्ट को लेकर इच्छित हैं वो हमसे ज़्यादा आप नहीं जानते हैं, क्योंकि दोस्तों हम उनको लगभग छः या सात महीने से उन्हें हम महावितरण की हर एक छोटी या बड़ी अपडेट देते हैं। और यहाँ पर टेलीग्राम चैनल पर कैंडिडेट्स का इसके रिगार्डिंग अपडेट भी आता है कि आपके पास सर जो भी अपडेट आए हमें दीजिए। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको महावितरण की वही अपडेट देता हूँ जो आपके लिए नॉलेजेबल है, जो यूज़फुल है। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको चाहूँ तो दिन भर के अंदर ऐसी तीन या चार वीडियो मैं जो आपको दे सकता हूँ, पर दोस्तों मैं ऐसा नहीं करता हूँ क्योंकि दोस्तों आपके साथ किसी तरह का झूठ बोलकर या रिजल्ट के रिलेटेड या हमारी कर्मचारी से बात हुई है ऐसा रिकॉर्डिंग मैं आपको जो है काफ़ी सुना सकता हूं, पर दोस्तों मैं ऐसा नहीं करता हूं क्योंकि कैंडिडेट को इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है। और मैं बार-बार आपको कहता हूं कि रिज़ल्ट जल्द ही जारी हो जाएगा, मैं आपको एग्जैक्टली डेट भी बता देता हूं, पर दोस्तों किसी न किसी वजह से नहीं रिज़ल्ट जारी होने पर कैंडिडेट का मुझे काफ़ी कमेंट आता है कि सर आपने ऐसा कहा था पर रिज़ल्ट नहीं जारी हुआ। पर दोस्तों मैं अब जो आपको जो भी न्यूज़ आता है वो आपके लिए लगता है कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या यूज़फुल है, तभी मैं आपको महावितरण की अपडेट देता हूं, वरना मैं आपको ऐसा अपडेट नहीं देता हूं। इसलिए दोस्तों पहले आप कमेंट करने से पहले सोचिए कि जो, जो study zone चैनल है आप सभी को पता है कि महावितरण की हर एक अपडेट आपसे कोई भी छुट्टी नहीं है, क्योंकि दोस्तों जो भी हमें लगता है कि आपके लिए वो अपडेट यूज़फुल है या आपकी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है तभी मैं आपको वो अपडेट देता हूं। क्योंकि दोस्तों मैंने अपने वीडियो में ये भी कहा था कि रिजल्ट को लेकर एक अपडेट आ रही है, और वो अपडेट क्या है मैं आपको बताने वाला हूं, क्योंकि दोस्तों कैंडिडेट्स का काफ़ी कमेंट आता है कि सर क्या 5 अप्रैल के बाद जो है हाई कोर्ट में पार्टीशन फाइल किया गया है, उसके अकॉर्डिंग क्या निर्णय आने के बाद जो है रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा या नहीं जारी किया जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों जो आपके लिए जो आंदोलन किए, जैसे चंद्रशेखर जी ने आंदोलन किया हमारे उपकेंद्र सहायक के लिए, और यहाँ पर जो है प्रकाश जी जो है हमारे विद्युत सहायक के लिए आंदोलन कर चुके हैं, उन्होंने आंदोलन भी किया, इसके रिगार्डिंग बहुत सारी वर्क है जो उसके रिजल्ट से रिकॉर्डिंग बहुत जल्द ही पूरी हुई। पर दोस्तों उसी के रिगार्डिंग जान लीजिए कि उसी पे एक जो है उनका ट्वीट आया है प्रकाश जी का कि जो है महावितरण की रिजल्ट को जारी करने को लेकर उन्होंने जो है ऊर्जा मंत्री हैं उन्हें ट्वीट किया है। और उन्होंने ट्वीट कर कर क्या कहा है कि ऊर्जा मंत्री से विद्युत सहायक के रिजल्ट को लेकर, क्योंकि दोस्तों कैंडिडेट जो है बहुत बेसब्री से, बहुत दिनों से, बहुत सालों से इंतजार कर रहे हैं कि आखिर रिजल्ट आएगी तो कब आएगी। यहाँ पर रिजल्ट की जब बात आती है, यहाँ पर कोई ना कोई परेशानी, कोई ना कोई समस्या इस भर्ती के ऊपर खड़ी हो जाती है। यहाँ पर दोस्तों जब कैंडिडेट की रिजल्ट आए तब ना तब कुछ ना कुछ इसको लेकर, कभी मराठा आरक्षण को लेकर, कभी ईडब्ल्यूएस को लेकर, यहाँ कुछ ना कुछ समस्या खड़ी होने के कारण जो है रिजल्ट में देरी हो जा रही है। और ये देरी इतनी हो चुकी है कि लगभग इस भर्ती का इंतजार कैंडिडेट दो साल से कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों दो साल पहले उन्होंने इसकी जो है एग्ज़ाम दिया है, पर महावितरण कंपनी ऊर्जा मंत्री इस भर्ती को अभी तक क्लियर नहीं कर पाए हैं यहाँ पर दोस्तों। तो इसी को लेकर जो है प्रकाश जी का एक ट्वीट आ रहा है जो मैं आपको बताने वाला हूं, क्योंकि दोस्तों इसलिए मैं आपको बताने वाला हूं क्योंकि मुझे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगा और आपको भी इस वीडियो से वो अपडेट जो है इंपॉर्टेंट लगेगा, क्योंकि दोस्तों उसके महावितरण भर्ती को लेकर जो है हमारी उपकेंद्र सहायक सॉरी विद्युत सहायक भर्ती को लेकर वो है जल्द ही नितिन राउत से मिलने वाले हैं। और उन्होंने साफ साफ उन्हें यह कहा है कि अगर अब रिजल्ट नहीं जारी होगी तो यहाँ पर प्रकाशगढ़ में आप सभी के लिए एक बहुत बड़ा आंदोलन किया जाएगा। और वो आंदोलन जो रहने वाला है, जब तक महावितरण कंपनी रिजल्ट नहीं जारी करेगी तब तक उस आंदोलन से उन्हें छूट नहीं मिलने वाला है। इसलिए दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। तो यहां पर दोस्तों मैं आपको किसी तरह का फेक न्यूज़ नहीं देता हूं कि चैनल के व्यू के लिए कि आप मेरे वीडियोस को देखें। यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आप ही का सपोर्ट है तभी जो है हम महावितरण की हर एक अपडेट देते हैं, क्योंकि दोस्तों यूट्यूब पर आपको ऐसी छोटी छोटी इंपॉर्टेंट अपडेट बहुत कम ही आपको देखने को मिल सकती है। यहाँ पर जो भी आपको अपडेट देता है वो रिजल्ट से रिगार्डिंग रिजल्ट आज आ रही है या कल आ रही है, पर दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है। इसलिए दोस्तों आप ऐसा कमेंट ना करें कि हमारे आप विश्वास के साथ खेल रहे हैं, आप अपने से मनगढ़ंत हमारी विद्युत सहायक के रिजल्ट के रिगार्डिंग अपडेट बना लेते हैं और हमें डाल देते हैं। पर दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है, जो हमारे पास लगती है आप सभी के लिए स्पेशल अपडेट है, जो आपको जानने की पूरी हक है, वही अपडेट हम आप तक पहुंचाते हैं।
तो चलिए डायरेक्ट हम प्रकाश जी के उसके ऑफिशियल वेबसाइट पर ले चलेंगे। वेबसाइट पर लेने के बाद पहले अपडेट आपको बता देंगे, उसके बाद ही हम इस भर्ती के प्रोसेस के बारे में बात कर सकते हैं कि ऐसा करने पर क्या जो है महावितरण कंपनी जो है रिजल्ट डिक्लेयर करेगी या नहीं करेगी, और यहाँ पर जो है हाई कोर्ट का क्या फैसला रहने वाला है, यहाँ पर जो पार्टीशन फाइल की गई है इसके बारे में भी हम थोड़ी सी चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहते हैं दोस्तों, अभी तक आपने हमारा YouTube channel study zone को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप, जिस ग्रुप पर शेयर कर रहा है जरूर शेयर करिएगा। और साथ ही इस वीडियो को दोस्तों वहाँ तक भी जरूर शेयर करिएगा जहाँ जो कैंडिडेट इसके लिए अपडेट जाना चाहते थे, रिजल्ट को लेकर कोई भी अपडेट जाना चाहते थे, वो अपडेट जरूर शेयर करिएगा। यहाँ पर दोस्तों आप हमारे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ से ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि हर एक छोटी अपडेट आपको टेलीग्राम से मिल जाएगी, भले वीडियो के माध्यम से नहीं मिले पर टेलीग्राम के माध्यम से आपको मिल जाएगी। और साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लेते हैं, फॉलो कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना समय गवाए है मैं आपको जो है प्रकाश जी के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर लेके चलता हूँ। जैसा कि दोस्तों अभी देख सकते हैं, अभी से कुछ घंटे पहले जो है प्रकाश जी ने अपने ट्विटर हैंडल पर जो है हमारी विद्युत सहायक के रिजल्ट से संबंधित में जो है ऊर्जा मंत्री को एक जो है अपडेट दिया है। यहाँ पर उन्हें टैगिन किया है। यहाँ पर देख सकते हैं कि ऊर्जा मंत्री नितिन राउत को उन्होंने टैगिन किया है और इसमें उन्होंने क्या लिखा है हम आपको बताते हैं कि उन्होंने लिखा है कि मैं विद्युत सहायक की भर्ती के संबंधित मैं आपसे एक सप्ताह के भीतर जो है, यहाँ पर दोस्तों वो ऊर्जा मंत्री से एक सप्ताह के अंदर जो है मिलने वाले हैं और मिल मिलकर वो बताने मिलकर वो जानना चाहते हैं कि यदि वे तुरंत जो है हमारी विद्युत सहायक की रिजल्ट नहीं जारी करते हैं तो सभी छात्रों को मिलकर सभी छात्रों को आंदोलन के लिए तैयार रहना होगा। यहाँ पर दोस्तों उनका डायरेक्ट यही कहना है कि मैं विद्युत सहायक की भर्ती से संबंध में एक सप्ताह के भीतर ऊर्जा मंत्री नितिन राउत से मिलने वाला हूँ, मिलने, मिलने वाला हूँ, मैं मिल, मिलने जा रहा हूँ। यदि तुरंत भर्ती नहीं करते हैं तो सभी छात्रों को आंदोलन के लिए तैयार रहना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों उनका साफ-साफ ये अपडेट आ चुका है, क्योंकि दोस्तों एक महीना इसलिए डिले कर दिया गया क्योंकि प्रकाश जी का इसके रिगार्डिंग कोई अपडेट नहीं आ रहा था। उन्होंने कहा भी था कि हम महावितरण की भर्ती को छोड़ेंगे ऐसे नहीं, हम उनकी रिजल्ट और कैंडिडेट्स को पूरा न्याय दिलाकर ही जो है इस भर्ती को छोड़ेंगे। यहाँ पर दोस्तों एक महीना इसलिए क्योंकि दोस्तों एक महीना तक जो है महावितरण कंपनी रिजल्ट डिक्लेयर नहीं कर सकती थी क्योंकि उन्हें जो है अपनी कैटेगरी को चेंज करना था। यहाँ पर दोस्तों कैटेगरी चेंज होने के बाद देख सकते हैं कि दो या तीन अपडेट आपको जो है ट्विटर में मिल चुकी है और इसके रिगार्डिंग जो है महावितरण पे अब प्रेशर भी बनने वाला है।
क्योंकि दोस्तों तीन चार के दिन के पाँच तारीख से पहले जो है प्रकाश जी ऊर्जा मंत्री नितिन राउत से इस संबंध में मिलने वाले हैं कि क्या महावितरण कंपनी रिजल्ट जारी करेगी या नहीं करेगी, क्योंकि कैंडिडेट जो है काफ़ी ज़्यादा आक्रोश में है, काफ़ी ज़्यादा चिंतित हैं कि अपने भविष्य को लेकर कि जो रिजल्ट कब जारी होगी और कब से जारी होना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों उनको लेकर जो है ऊर्जा मंत्री नितिन राउत इसके पर कोई फैसला नहीं लेते हैं तो वो फिर से एक बार जो है आंदोलन करने वाले हैं। उस बार आंदोलन किए थे तो कैंडिडेट्स काफ़ी दूर दूर से आए थे, क्योंकि दोस्तों उन्हें भी अपनी रिजल्ट के लिए काफ़ी बेसब्री से इंतजार रहता है कि हमारी जल्द से जल्द रिजल्ट आए, मेरिट आए और हमारी जो है विद्युत सहायक कंपनी में हमारी जो है ज्वाइनिंग हुए। तो यहाँ पर दोस्तों अब जो है पाँच तारीख को आपकी जो भी पता चल रहा है कि वहाँ पर दोस्तों पाँच तारीख के बाद जो है आपकी डेट एक्सटेंड नहीं की जाएगी, आगे डेट नहीं बढ़ने वाली है। जो पाँच तारीख को हाई कोर्ट का फैसला रहेगा उसके बाद जो है जो भी इस पर पार्टीशन लगाई गई है वो सब खारिज कर दी जाएगी। जो कैंडिडेट ने लगाई है सब उनके हिसाब से जो है कोर्ट को देखते हुए वहाँ पर दोस्तों वो खारिज कर दी जाएगी। और यहाँ पर दोस्तों अगर कोर्ट का आदेश आता है कि रिजल्ट जारी करना है महावितरण कंपनी को, तो वो महावितरण कंपनी को कोर्ट के ऑर्डर पर जो है रिजल्ट जारी कर दिया सकता है। तो यहाँ पर दो संभावना लग रही है आपकी अप्रैल के अंदर रिजल्ट आने की। पहले तो यहाँ पर अगर कोर्ट आदेश दे देता है कि रिजल्ट भाई डिक्लेयर करना है तो डिक्लेयर करना है, नहीं तो यहाँ पर जो है प्रकाश जी ने अपने ट्विटर हैंडल पर हमें अपडेट दे दिया है कि आप सब तैयार रहिए, क्योंकि हम तीन या चार दिन के अंदर जो है ऊर्जा मंत्री से मिलने वाले हैं। अगर मिलने के बाद ऊर्जा मंत्री ने रिजल्ट जारी करने का प्रस्ताव तुरंत नहीं जारी किया तो यहाँ पर वो फिर से एक आंदोलन देखने को तैयार रहें और ये आंदोलन काफ़ी बड़ा और काफ़ी ज़्यादा आक्रोश में होने वाला है, क्योंकि कैंडिडेट की अब जो है जो है सहन शक्ति वो ख़त्म हो चुकी है, क्योंकि लगभग दोस्तों दो साल से ऊपर एक भर्ती के लिए इंतज़ार करना और उसकी भर्ती प्रक्रिया को लेकर इंतज़ार करना वो बहुत लंबा समय होता है किसी भर्ती के लिए। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि जो अपडेट आ रही थी हमने आपको दे दिया। आपकी राय क्या है आप कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों हमें ऐसा कमेंट ना करें कि हमें थोड़ी वीडियो जो है, थोड़ी सी वीडियो थी दोस्तों पर थोड़ी लंबी हो गई, क्योंकि दोस्तों कैंडिडेट ने ऐसा कमेंट किया कि हमें आपको बताना पड़ा। क्योंकि दोस्तों हम अपने चैनल पर महावितरण को लेकर कोई भी अफवाह या कोई भी अपडेट ऐसा नहीं देते हैं कि जिसको आपको सुनकर ख़राब लगे या आप हमें कुछ ऐसा कहें। इसलिए दोस्तों जो भी हमारे पास अपडेट आती है वो एकदम ऑफिशियली अपडेट रहती है, रिजल्ट से जुड़ी हुई रहती है, मेरिट लिस्ट से जुड़ी हुई रहती है, तभी हम आप तक वो अपडेट पहुंचाते हैं। यानी कि दोस्तों ऐसी अपडेट ना रहे तो हम आप तक ऐसी वीडियो ना पहुंचाएं। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट थी जो आपको देनी थी, क्योंकि प्रकाश जी ने काफ़ी एफर्ट लगाया था और वो दोबारा एफर्ट लगाने जा रहे हैं, इसलिए आपको ये अपडेट जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी थी। तो उम्मीद है कि दोस्तों वीडियो पसंद आया, पसंद आया तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे।
और अभी तक आपने हमारा YouTube channel study zone को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि महावितरण की हर छोटी या बड़ी अपडेट पर सबसे पहले हमारी अपडेट आती है study zone पर। फिर काफ़ी सारे चैनल जो है हमारी वीडियोस देखकर आपको अपडेट देते हैं। तो उम्मीद है कि वीडियो पसंद आया, पसंद आया तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और अभी तक आपने हमारा YouTube channel study zone को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लेंगे। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।